नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। रेडी हो जाइए लीगल डिक्टेशन लिखने के लिए थ्री सेकंड्स में। ब्रिटिश सरकार जब भारतीय उपमहाद्वीप को छोड़ने लगी, तब उसने दिनांक तीन छः उन्नीस सौ सैतालीस को द्विराष्ट्र निर्माण योजना को प्रकाशित किया और भारत सरकार अधिनियम 1947 के अनुसार भारत और पाकिस्तान का सृजन हुआ। तब स्थानीय शासकों, रजवाड़ों को स्वतंत्रता प्रदान किया गया कि वे भारत या पाकिस्तान में शामिल हो सकते हैं और इसके लिए भारत सरकार अधिनियम 1935 की धारा 6 के अंतर्गत राज्याभिषेक का एक विलेख तैयार किया जाएगा। इस मामले में नवाब राजा अली खान रामपुर, उत्तर प्रदेश के शासक थे, जिन्होंने भारत सरकार के साथ विलय की संधि पर पंद्रह पाँच उन्नीस सौ उनचास को हस्ताक्षर किया। तदनुसार नवाब के आदेश दिनांक इकतीस पाँच उन्नीस सौ उनचास और सत्ताईस छः उन्नीस सौ उनचास के अनुसार नवाब की निजी संपत्तियों की घोषणा की गई और विलय करार दिनांक एक सात उन्नीस सौ उनचास के शर्त के अधीन रामपुर के क्षेत्र को भारत सरकार को सौंप दिया गया, जिसका शासन केंद्र शासित मुख्य आयुक्त को सौंप दिया गया और नवाब राजा अली खान को भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छाछठ बाईस के अंतर्गत एक शासक घोषित किया गया। दिनांक छह तीन उन्नीस सौ छाछठ को नवाब राजा अली खान का निर्वासित देहांत हो गया, जिनकी संपत्ति के उत्तराधिकार का प्रश्न उत्पन्न हुआ, जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय से होते हुए उच्चतम न्यायालय के समक्ष पहुँचा। तीन सदस्यीय पूर्ण पीठ के समक्ष मुख्य विचारणीय प्रश्न यह था कि भारत सरकार के साथ किसी तत्कालीन शासक के द्वारा राज्याभिषेक करार में घोषित निजी संपत्ति का उत्तराधिकार गद्दी को लागू होने योग्य उत्तराधिकार के नियम के अनुसार शासित होगा या शासक पर लागू निजी विधि के द्वारा शासित होगा। भारत सरकार और नवाब के बीच संपन्न संधि के अनुसार रामपुर का शासन भारत सरकार के द्वारा शासित होगा और नवाब को कर मुक्त सात लाख रुपए का प्रीवी पर्स प्राप्त होगा। अनुच्छेद तीन तथा नवाब वही व्यक्तिगत अधिकार, विशेषाधिकार, उन्मुक्तियाँ, प्रतिष्ठा और स्वत्व का उपभोग का सकेंगे जो करार के पूर्व में उपभोग करते थे। अनुच्छेद दो और चार तथा उनके परिवार के सदस्यों को भी वही विशेषाधिकार, प्रतिष्ठा और स्वत्व प्राप्त होगा जो 15 अगस्त 1947 को उन्हें प्राप्त था। संधि के अनुच्छेद 6 के अनुसार सरकार ने राज्य के गद्दी के प्रथा और विधि के अनुसार उत्तराधिकार तथा नवाब के व्यक्तिगत अधिकारों, विशेषाधिकारों, उन्मुक्तियों, प्रतिष्ठा और स्वत्व को प्रत्याभूत गारंटीड किया। नवाब की मृत्यु छह तीन उन्नीस के बाद भारत के राष्ट्रपति ने नवाब राजा अली खान के बड़े पुत्र नवाब सईद मुर्तजा प्रतिवादी संख्या एक को अनुच्छेद तीन सौ छाछठ बाईस के अंतर्गत शासक घोषित करते हुए दिनांक एक चार उन्नीस सौ छाछठ को एक प्रमाण पत्र जारी किया कि वह नवाब राजा अली खान द्वारा धारित सभी चल और अचल निजी संपत्तियों का एकमात्र उत्तराधिकारी होगा। तब किसी भी वादी प्रतिवादी ने इस घोषणा पर आपत्ति नहीं किया, किंतु बाद में नवाब राजा अली खान के दूसरे पुत्र सईद जुल्फिकार अली खान प्रतिवादी संख्या तीन ने उपर्युक्त प्रमाण पत्र को दिल्ली उच्च न्यायालय में चुनौती दिया, जिनके साथ तीन पुत्रियों ने भी पृथक याचिका प्रस्तुत किया, जिसे उच्च न्यायालय ने 18 बारह उन्नीस सौ उनहत्तर को निरस्त कर दिया, जिसके विरुद्ध प्रतिवादी संख्या एक की अपील उच्चतम न्यायालय में लंबित रहने के दौरान संविधान 26वें संशोधन अधिनियम 1971 के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ छाछठ 22 के अधीन शासक की परिभाषा को संशोधित व अनुच्छेद दो सौ इक्यानवे और तीन सौ बासठ को निरस्त कर दिया गया और नया अनुच्छेद तीन के अंतः स्थापित किया गया, जिसके द्वारा प्रीवी पर्स एवं उत्तराधिकार संबंधी उपबंधों को समाप्त कर दिया गया। इसी दौरान नवाब राजा अली खान की पौत्री वादी ने विभाजन वाद संस्थित किया और संविधान संशोधन के बाद पुराना 1970 वाद वापस लेकर नया वाद संख्या चार वर्ष 1972 जिला न्यायाधीश रामपुर के समक्ष प्रस्तुत किया और अंतः कालीन लाभ के साथ नवाब के निजी संपत्ति के विभाजन का दावा किया। वर्ष 1965 में इलाहाबाद उच्च न्यायालय के एकल पीठ ने वाद वापस लेकर स्वयं विनिश्चित किया और वादी का वाद इकतीस सात उन्नीस सौ छियानवे को निरस्त कर दिया, जिसके विरुद्ध अपील को भी खंडपीठ ने निरस्त कर दिया। अतः यह अपील प्रस्तुत किया गया। लास्ट में इलाहाबाद जहाँ आपने लिखा है, जस्ट उससे पहले जो ईयर बोला है वो उन्नीस सौ पंचानवे एक करेक्ट कर लीजिए। एक वर्ड का प्रोनाउंसिएशन गलत हुआ है, आ, वो था इसी पहले ही पेज से वो एक वर्ड था गलत है, वो एक्चुअल में अभी याद नहीं आ रहा, लेकिन जो लोग प्लीज़ मैटर को मिलाएँ वो ध्यान दें कि एक वर्ड जो गलत बोला था उसकी एरर अपनी माइनस कर लीजिएगा, ठीक। इसके अलावा जो इसमें नाम है वो लिखने में आपको थोड़ी बहुत दिक्कतें आएंगी, ठीक। डेट कैसे लिखी जाती हैं लीगल में वो आप देख लीजिए। धारा के बाद कोई डैश वैश नहीं है, एक स्पेस आता है फिर नंबर आता है, ठीक, इसको भी ध्यान से देखें। शासकों स्लैश रजवाड़ों, ठीक, इसको ध्यान दें। और वादी, एक चीज़ हो सकता है कई लोगों को आज पहली बार सुनने को मिली हो, स्वत्व, ठीक, सबसे नीचे वाली लाइन में देखिए फोर्थ नंबर पे स्वत्व, एक ये देख लीजिए। और उन्मुक्तियाँ, इसके अलावा स्वत्व, हाँ यहाँ एक यहाँ भी आया हुआ प्रत्याभूत, जिसे इंग्लिश में गारंटीड बोलते हैं, ठीक, ध्यान दें। और यहाँ पे जैसे अनुच्छेद दो और चार था तो उसको भी ब्रैकेट में किया गया है। तो ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं जिसको समझने की कोशिश करिए कि कैसे लिखा जाता है। दैट्स ऑल. वीडियो अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिया करें और चैलेंज करते रहा करें अपने फ्रेंड्स को कि देखें कि आपकी गलतियाँ ज़्यादा आ रही हैं या उनकी, फिर उसको कैसे टैकल करते हैं आप लोग, ठीक।
तो चैनल को सब्सक्राइब ना भी किया हो तो प्लीज़ अभी तक कर लें और डेली वीडियोस आती रहेंगी। आप लोग इसी तरीके से वीडियो देखें और लिखें, अपने अंदर इंप्रूवमेंट करें। Thank you.